हाँ अरे देखो ये लोग हैं। क्या चाहो? अरे आप ही आप ही लोग तो बात कर देते हैं ना। हम लोग ये पूछ रहे हैं कि 2024 में दो महीने का चुनाव का रह गया है, तो जयंत चौधरी कह रहे हैं कि भाई प्रधानमंत्री मोदी ने बीते दस सालों में जो काम किया है वो वही काम किया जो chaudhary charan singh जिसके हिमायती थे, किसानों का, नौजवानों का।
नहीं, वो नहीं किया।
नहीं,
वो नहीं किया।
तो ये भारत रत्न देने, अच्छा भारत रत्न देना क्या ये चुनावी है या फिर वाकई में मोदी जी के?
हाँ, चुनावी स्टंट है तो।
हम्म?
चुनावी मुद्दा ही है तो। पहले क्यों ना दिया इन्होंने? दस साल है, दस साल पहले भी तो रहे, पहले नहीं दिया इन्होंने, अभी क्यों दिया चुनाव के टाइम पे ही?
लेकिन लोग पूछ रहे हैं कि bjp को ज़रूरत क्या थी आरएलडी की? मुजफ्फरनगर वो जीत गई थी, बागपत वो जीत गई थी, अन्य जगहों पे मात्र छः ही सीट तो आ रही थी जहाँ पे मुस्लिम बहुल ज़्यादा इलाके हैं, पचास फीसदी।
नहीं, अब की बार इन्हें ऐसा नहीं लग रहा था कि भाई हमारी जीत हो जाएगी सारे कुछ हर सीट पे, उस वजह से आरएलडी के साथ इन्होंने समझौता करा।
हम्म तो जयंत चौधरी का फैसला ठीक है राजनीतिक तौर पर।
हाँ जी, हाँ ठीक है, ठीक है।
हम्म तो अब लोग कह रहे हैं कि जो आपके गन्ना का मूल्य का था, हर बार जो हम लोग आते थे बोलते थे सड़कें ठीक रही हैं, आपका पेमेंट ड्यू है, तो वो सब मुद्दे अब किसानों का ख़त्म या संघर्ष।
भाई सत्ता में पहुंच जाएंगे तभी तो कुछ करा सकें, बगैर सत्ता के क्या करा मैं, या नहीं मानते।
अच्छा,
सत्ता में जब पहुंचेंगे तभी तो कुछ हो सके समस्या का समाधान।
ये तो काशीराम कहा करते थे कि, कि सत्ता चाहिए किसी भी सूरत में तभी हम कुछ लेंगे, वो मायावती।
नहीं, तभी तभी तो कुछ करा सके, बगैर पावर के क्या होगा, कुछ भी नहीं।
लेकिन यही
सत्ता में पहुंचेंगे तभी तो आवाज उठाएंगे, तभी कुछ उसका समाधान होगा।
यही राजनीति मायावती करती रही, तो देखिए आज मायावती कहाँ है। पता चला कि आरएलडी भी यही सत्ता की राजनीति करती रही तो मुश्किल होगा। दस साल तक आप लोग खिलाफ थे।
नहीं, सब लोग तो खिलाफ नहीं थे ना,
अच्छा,
सभी खिलाफ नहीं थे।
नहीं
तीस परसेंट लोग bjp के साथ थे, किसान लोग जो थे। अब जो है सब एक साथ हो जाएंगे ज़्यादातर।
तो अब इधर कोई चुनौती नहीं है।
ना जी, कोई चुनौती नहीं, कोई चुनौती नहीं रहेगी।
हम्म क्या आप भी जाट हैं?
हाँ जी।
ना करे करो, जाट हैं ये, जाट वाली बात ही गड़बड़ है।
<laughs>
हाँ तो वही तो जाट ही है।
अरे जाट को इसलिए पूछ रहे हैं कि चुनाव के ठीक पहले ना चौधरी साहब याद आ गए, उधर देखे karpuri thakur याद आ गए, अब पता चला बाल साहब ठाकरे भी याद आ जाएंगे महाराष्ट्र में। तो हम ये पूछ रहे हैं कि क्या जयंत चौधरी का फैसला कैसा है, आप लोग इसको कैसे देख रहे हैं?
नहीं, जो भी कराया उसने ठीक कराया, गलत नहीं कराया ना।
नहीं किया तो फिर अब आप लोगों का विरोध खत्म, ये गन्ना का मूल्य का दाम, ये।
नहीं, गन्ने का विरोध खत्म क्यों होगा? ये तो पेमेंट का तो भैया चलता रहेगा, ये तो रहता रहेगा। इस चीज को थोड़ी कह देंगे बोले अगर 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 जयंत चौधरी इसमें चले गए तो ये थोड़ा ही कह दिएगा बोले गन्ने का मुद्दा ही खत्म हो जाएगा।
अब तो अब तो दिल्ली नहीं घेरोगे ना आप लोग।
ऐसा कुछ नहीं हुआ करता भाई, पैसा तो चाहिएगा,
नहीं तो ये तो दिल्ली का जो घेराव है, जैसे पंजाब के किसान अलग हो जाएंगे, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अलग हो जाएंगे, पहले देश का किसान किसान
ऐसा कुछ नहीं। किसान एक ही है भाई, किसान अलग कैसे हो जाएगा? और हमारी गन्ने की मांग है उनकी, उसकी है धान की, किसी एमएसपी की है, उस सारी तरह की मांग है भाई, ऐसे थोड़ी हट जाएगा कोई।
नहीं। देखो, जब इधर के जाट किसान थे तो पश्चिमी यूपी में विधानसभा चुनाव में इन सीटों पर bjp को हार देखनी पड़ी, नहीं तो लेकिन अब अब तो स्थिति बदल गई ना।
हम्म नहीं वो तो है नहीं, देखो वो तो चुनाव है, हर हर चुनाव में कुछ ना कुछ स्थिति बदलती रहेगी, ऐसा तो हो ही नहीं सकता नहीं बदलेगी, ये तो चलता रहेगा भाई थोड़ा बहुत तो।
क्या भैया 2024 में क्या माहौल है?
जी
bjp, आप bjp के थे आरएलडी के?
बीजे आरएलडी आरएलडी
आरएलडी के, अब bjp के साथ।
नहीं, आरएलडी के साथ है,
जहाँ रेलडी जाएगी वहीं जाएंगे, ऐसे थोड़ा ही है बोले bjp के साथ हो गए।
वहीं जाएंगे उसी के साथ।
अरे गठबंधन है,
अच्छा,
हम आरएलडी के साथ है, आरएलडी के साथ ही रहेंगे।
गठबंधन के साथ है।
अरे तो आरएलडी तो अब bjp के साथ चुनाव लड़ रही है।
तो लड़ रही वो बात एक अलग है,
हाँ।
नहीं मेरे भाई को नहीं अभी बताओ का दो बात आया अभी।
समझौता है उनका, वो बात ठीक है। ये आ गए हमारे बड़े भाई और ये बता दो।
क्या कम बताइए।
क्या? हाँ बताइए, हम लोग पूछ रहे हैं 24 का Mahaul Kya Hai इधर का? 19 में तो bjp थी, 14 में bjp रही, 24 में हाँ
चौबीस का तो bjp रहेगी अब तो, अब तो स्टेट में भी और सेंटर में भी bjp रहेगी।
हाँ। अरे तो स्टेट में तो पहले आप विरोध में थे तब भी bjp सरकार बनाई।
नहीं नहीं आ, नहीं,
आ
ऐसा है,
अब चुनौती खत्म हो चुकी।
हाँ
जयंत चौधरी जी को यह बात देर से समझ आई।
अच्छा।
जयंत चौधरी का लोक दल का हित bjp में ही है, समान विचारधारा की पार्टी यही है।
हम्म
सपा तो जाट विरोधी, मुलायम सिंह ने मुख्यमंत्री बनने के बाद अजीत सिंह का कैरियर खत्म करवा दिया, जो भी रहा।
हम्म
जितने जाट नेता थे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, मुलायम सिंह पहली बार मुख्यमंत्री बने, सुपड़ा साफ करवा दिया था।
हम्म हम्म
फिर अखिलेश यादव मुख्यमंत्री बना, मुजफ्फरनगर दंगे कौन भूल सके।
हम्म।
एक तरफा कार्रवाई हुई।
अरे यही तो लोग कह, अब लोग यही तो कह रहे हैं कि 13 में जाट अपनी जातीय अस्मिता को छोड़ के हिंदू हो गया, 13 के बाद bjp के साथ जाट आ गए। जयंत चौधरी के बारे में कहा जा रहा था, जयंत चौधरी खुद कह रहे थे कि वो चवन्नी नहीं है, बदल जाएंगे। उन्होंने 10 साल bjp के खिलाफ राजनीति की भैया।
ऐसा है भाई साहब, राजनीति में ना तो कोई अस्थाई दोस्त होता, ना कोई अस्थाई दुश्मन होता।
हाँ। <laughs>
मौके की ना, जो पार्टी सत्ता से इतने दिन बाद दूर रह ले उसको तो फंड भी नहीं मिलता। ये भी इन्होंने जो करा ठीक करा।
हम्म
ये bjp एक इसका सबसे बड़ा फायदा क्या हुआ,
बहुत बढ़िया करो।
हम्म हम्म
जाट समाज जो है वो एक हो गया। जो विरोध में थे bjp की तरफ और लोक दल जो भी थे, बीस
जो बीस परसेंट
हम्म।
तीस दस पाँच जो भी थे, अब गांव में पहले की तरह चुनाव होगा जैसे chaudhary charan singh और अजीत सिंह के समय में हुआ था।
और अस्सी जो इसकी गैल थे, अब सौ के सौ इसकी गैल हो गए।
नहीं तो लोग पूछ रहे हैं कि भाई जब बागपत, मुजफ्फरनगर, मेरठ, शामली जब सब जीता हुआ था bjp, तो फिर आरएलडी की जरूरत क्यों पड़ी?
विरोध अब आके कुछ बढ़ गया था, एक तो सबसे बड़ी समस्या तो हमारी यह है बागपत में तो कि हमारा मिल पेमेंट नहीं देता यू.
हम्म।
यू एक साल पीछे का लेकर चला हमेशा।
हम्म। नहीं, हम बागपत ही नहीं कर रहे, हम तो कह रहे हैं भाई आपके रिश्तेदार बहुत जगहों पे होंगे, पूरे पश्चिमी यूपी में जाट, इधर भी मथुरा तक उधर जाट हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो हम कह रहे हैं कि भाई अब जाटों का हिसाब किताब आरएलडी के साथ bjp के साथ हो गया, आपका कुछ कौम जो है जात है वो वाकई में अभी भी bjp मोदी के खिलाफ, क्योंकि किसान तो मोदी के खिलाफ कम से कम दिख रहा था।
नहीं, किसान ही तो है ये सब, ऐसा है। लोक दल के साथ जाट हमेशा रहा, बीच में टूट गया था मुजफ्फरनगर दंगे होने के बाद में।
हम्म। हाँ, अजीत सिंह को आप लोगों ने चुनाव हरा दिया।
इनकी थोड़ी सी गलती नहीं, इनकी थोड़ी सी गलती रही है, कौम के साथ नहीं आए, इन्होंने सेकुलर बनना सोचा।
हम्म।
वो congress सरकार में मंत्री थे चौधरी साहब जी, congress खुल के दूसरे पक्ष के साथ होगी, जाट अनाथ छोड़ दिए, जाटों के साथ कोई नहीं था, तो उसकी वजह से इनके जो वोटों में कमी रही, जाटों में जो बिखराव आया मुजफ्फरनगर दंगे से बाद आया।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब bjp के साथ हो गया, सब मामला खत्म हो गया, अब एक है सब मामला।
सब सीटें सहारनपुर, बिजनौर।
फिर पश्चिमी उत्तर प्रदेश झाड़ू लग जाएगी, देखियो आप,
सब सब जी सब झाड़ू लग जाएगी सारी वोट ये तो bjp पे ही जाएगी,
हम्म।
पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अब कोई नहीं रहेगा।
अब कहीं नहीं जाने के,
और
अब चलिए ठीक।
अब कोई नहीं रहे, दूसरी पार्टी आ ही नहीं सकती।
<laughs> क्या चाचा, अब तो आप लोग दिल्ली का घेराव बंद कर देंगे?
हाँ, घेराव बंद कर देगा, घेराव भी कर जाएगा जीत
हाँ, मो, मोदी जी का विरोध भी बंद।
मोदी का विरोध भी बंद ही है। हाँ
<laughs>
दिल्ली का घेराव तो इसलिए बंद हो जाएगा ना कि वो आवाज उठाने वाला वही सरकार में जा लिया, वो अंदर से ही
वही करेगा। हाँ जा लिया।
हम तो उन्हें कहेंगे, वे उन्हें कहेंगे, ये लोग हमारी सुनाई नहीं थी।
जब ये घेराव करने की जरूरत नहीं, वे सरकार के साथ बात करके जो किसानों के हित में फैसले लवाएंगे, यही उम्मीद है। इसी उम्मीद से इतने खुश हैं लोग।
हम्म।
अकबर जयंत चौधरी सरकार के साथ चले गए, किसानों का कुछ हित होगा।
अच्छा,
वैसे किसानों के हित में आज तक कोई सरकार रही नहीं, सिर्फ किसानों की तो वोट ले भूल जा, लेकिन अब उम्मीद है कि किसानों के हित में कुछ हो।
अरे तो ये जो congress, ये जो congress कह रही है कि एम एस स्वामीनाथन का जो एमएसपी आपका मांग है वो क्यों नहीं मांग ली सरकार, जब इतना मोहब्बत था तो साल के एक
तो congress ही इतने दिन सत्तर साल सत्ता में रही, congress ने पहले क्यों नहीं निपटा दिए मसले, आने क्यों दिए अब तक, जब congress कह रही है
congress के बस की का कुछ भी नहीं निपटाना नहीं, congress के बस की तो ना कुछ भी है, congress के बस की कुछ नहीं, जो वो होती वह खत्म ही होती।
हाँ? नहीं तो इस बार इस इस बार लोकसभा में लड़ाई नहीं है कुछ, एक तरफा है।
हाँ हाँ, एक तरफा है, हाँ एक तरफा है, यहाँ तो एक तरफा है।
हाँ? तो ये तो ये जो कहावत था कि टूटा खाट और झुका हुआ जाट नहीं ठीक है, तो जाट तो सब करा कि अब झुक गए प्रधानमंत्री मोदी जी के।
जाट कहाँ झुके, जाट तो कुछ पहले भी देख जगह हो गए सारे झुकाएंगे जाट, जाट झुकन के।
सरकार चुकी, जय स्कूल लिया उन्होंने, chaudhary charan singh को bharat ratna दिया।
हाँ, जाट नहीं झुके।
<laughs> चलिए,
जाट नहीं झुके, जाट झुकने ते नहीं है, जाट कभी नहीं झुकते, जाट नहीं झुकते
हाँ। <laughs> लोग लोग जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के बाहर के लोग हैं, जो जाटों को नहीं जानते हैं, तो लोग यही कहावत कहते थे कि देखो यार टूटा हुआ खाट और झुका हुआ जाट नहीं अच्छा लगता है।
जी।
अब तो लोग कह रहे हैं कि टूटा खाट भी और झुका हुआ जाट भी।
भाई साहब एक सीधी सी बात यह है कि इस क्षेत्र में, अपने क्षेत्र की बात कर रहे हैं हम, इस क्षेत्र में विरोध तो अपनी जगह अलग है, लेकिन जितना काम पिछले दस साल में bjp ने करा सड़कों पे, सुरक्षा पे, अब बिजली भी फ्री कर दी खेत की मार से।
हम्म हम्म हम्म। अरे सबसे ज़्यादा तो किसान दस साल में मोदी सरकार के खिलाफ ही रहा भैया, ये भी तो देखिए।
नहीं नहीं, दस साल में नहीं हुआ, किसान आंदोलन के बाद खिलाफ हुआ।
हम लोग news, हम लोग news news 24 सबसे ज़्यादा किसानों के बीच में इस वजह से रहे क्योंकि मोदी जी की नीतियों के खिलाफ सबसे ज़्यादा किसान इस देश का।
सड़कें जितनी bjp ने इस क्षेत्र में बनवाई आज तक किसी ने नहीं बनवाई। जितना समय बड़ौत से कोताना दस किलोमीटर जाने में लगा था, इतना अब शामली तक लगा चालीस किलोमीटर जाने में।
हम्म। चलिए ठीक है। तो आरएलडी भारतीय जनता पार्टी के साथ लगभग लगभग जाना तय है। 2024 के लोकसभा चुनाव में महज अब कुछ दिनों का वक्त बचा है और ऐसे में प्रधानमंत्री मोदी जब संसद में bjp को अकेले 370 पार का नारा दे रहे हैं तो क्या वो ज़मीन पर उतरता दिख रहा है? क्या पश्चिमी उत्तर प्रदेश की 27 लोकसभा सीटों में जो बीते चुनाव में आठ सीटें भारतीय जनता पार्टी नहीं जीत पाई थी, क्या उन सीटों पर इस बार आरएलडी और bjp के गठबंधन से जीत का परचम लहराया जाएगा? ऐसे कुछ सवाल हैं जिसके जवाब मिलने लोकसभा चुनाव में बाकी हैं। देखना दिलचस्प है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में क्या भारतीय जनता पार्टी इस बार लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री के तौर पर मोदी की ताजपोशी करा पाएगा या और सीटें जो लगातार 14, 19 और 24 में बढ़ती दिख रही है, क्या वो सीटों में बढ़ोतरी का भी अंतराल देखा जा सकता है या फिर एक बार फिर एनडीए बनाम इंडिया जो लहूलुहान स्थिति में है, क्या राजनीतिक जंग और उसकी राजनीतिक दिलचस्पी अभी बाकी है? अपने सहयोगी अविनाश के साथ ऋषिकेश कुमार को दीजिए इजाज़त। कुछ और जगहों से देश का Mahaul Kya Hai, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में उन सीटों से आपको दिखाएगा जो 2019 में भारतीय जनता पार्टी नहीं जीत सकी थी, उन सीटों का Mahaul Kya Hai. नमस्कार, आप देखते रहिए News24.